हेलो नमस्कार दोस्तों, आप सबका फिर से स्वागत है मेरे इस यूट्यूब चैनल पे। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले तीन ड्रीम इलेवन की विनिंग टीम्स देखने वाले ड्रीम इलेवन स्पाइसी इसलिए टी टेन की जो मैच है S S versus B L B के बीच की, इसकी तीन ड्रीम इलेवन की विनिंग टीम्स हमको देख लेनी है। जैसे कि मैच को मैं आपको हाईलाइट करके दिखाई रहा हूँ, उस पर आपको क्लिक कर लेनी है। अगर आपने अब तक टीम नहीं बनाई है तो क्रिएट टीम पर क्लिक कीजिएगा, लेकिन मैं ऑलरेडी तीन टीम यहाँ पर बना के रख चुका हूँ, जिसे एक एक करके मैं आपको एडिट करके दिखाता जाऊँगा कि किस किस को आपको लेना है, किस किस को नहीं लेना है, और आखिर में कैप्टन और वाइस कैप्टन आप किसे बना सकते हैं वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। तो दोस्तों वीडियो को शुरू करने से पहले रिक्वेस्ट करता हूं, अगर आपने मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर भी क्लिक करना ना भूले, ताकि इसी तरह के अच्छे अच्छे वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँच सके और आप अच्छे खासे अर्निंग कर सकते हैं। वीडियो को शुरू करते हैं, my team पर क्लिक कर लेते हैं और पहली टीम को मैं आपको एडिट करके दिखा देता हूँ। तो सबसे पहले कीपिंग के सेक्शन पे आ चुके हैं। तो की, कीपिंग के सेक्शन में वैसे तो, तो तीनों प्लेयर अच्छे, तीनों प्लेयर प्लेइंग इलेवन में शामिल है, लेकिन दो का परफॉर्मेंस थोड़ा अच्छा रहा है और उसमें भी एल लॉरेंस का परफॉर्मेंस ज़्यादा अच्छा रहा है, तो पहली टीम में मैं उनको ही लूँगा। बैटिंग की बात करें तो ऑफकोर्स डी स्मिथ के साथ जाऊँगा, डी डगलस के साथ जाऊँगा, दोनों का परफॉर्मेंस काफ़ी शानदार रहा है। और यहाँ पे तीसरा एन जोन को मैं इस टीम में लूँगा, इनका परफॉर्मेंस भी ठीक ठाक रहा है और तीसरा ऑप्शन हमारे पास है नहीं अच्छा, तो इसीलिए अभी फ़िलहाल मैं इन तीनों को लूँगा। ऑलराउंडर पर चलते हैं तो के हॉज है, उसके बाद ए डिब्यूसेट को लिया है, एम जोसेफ को ले रहा हूँ और आर जॉन को ले रहा हूँ। तो इस तरह से चार अच्छे खासे ऑलराउंडर है हमारे पास, जिनको मैंने अभी फ़िलहाल चारों को ले लिया है। अगली टीमों में मैं कुछ चेंजेस आपको करके ज़रूर दिखाऊंगा। गेंदबाजी की बात करें तो यहाँ पे आर रॉजर्स को ले रहा हूँ, जे थॉमस को ले रहा हूँ और तीसरे जो गेंदबाज है के चार्ल्स को ले रहा हूँ। तो इनमें भी देख सकते हैं तीनों ने काफ़ी बढ़िया परफॉर्मेंस किया है और इसके अलावा भी गेंदबाजी में और भी ऑप्शन है, लेकिन अगले टीम में हम चेक करेंगे दोस्तों। अब चलते हैं कंटिन्यू पर क्लिक कर लेते हैं और देख लेते हैं कैप्टन और वाइस कैप्टन किसे बना सकते हैं। तो सबसे पहले मैंने के हॉज को कैप्टन बनाया, काफ़ी ज़्यादा लोगों ने पसंद दी है। इनके स्टैट्स भी मैं आपको दिखाऊंगा। वाइस कैप्टन डी स्मिथ को बना रहा हूँ। तो मैंने कैप्टन और वाइस कैप्टन के ऑलरेडी स्टैट्स निकाल के रखे, मैं वो आपको ज़रूर बताऊँगा, लेकिन उससे पहले हम टीम प्रीव्यू कर लेते हैं। सबसे पहले कीपिंग की बात करें तो एल लॉरेंस के साथ जा रहा हूँ, इसके अलावा किसी और कीपर के साथ मैं नहीं जा रहा हूँ। यहाँ पे तीन कीपर है, लेकिन तीनों में या दो ऐसे कीपर नहीं है जिनको साथ में लिया जा सकता है, तो यहाँ पे एल लॉरेंस के साथ ही जाऊँगा। बैटिंग की बात करें तो ऑफकोर्स डी स्मिथ है, एन जॉन को लिया है और डी डगलस को लिया है। अगर ऑलराउंडर्स की बात करें तो चार अच्छे खासे ऑलराउंडर्स है यहाँ पे, के हॉज को, उसके बाद ए डिब्यूसेट को ले रहा हूँ, एम जॉब जोसेफ को ले रहा हूँ और आर जॉन को ले रहा हूँ। चारों के चारों ने अभी तक काफ़ी बढ़िया परफॉर्मेंस किया है। ज़रूर आप इन चारों के साथ जाएंगे तो काफ़ी फ़ायदा हो सकता है, ग्रैंड लीग जीत सकते हैं या फिर अच्छी खासी अर्निंग आप पक्का कर सकते हैं। गेंदबाजी की बात कर लेते हो, यहाँ पे भी तीन अच्छे खासे गेंदबाज हमने चूज़ कर लिए, आर रॉजर्स, जे थॉमस और के चार्ल्स। इस तरह से काफ़ी ज़बरदस्त तीन गेंदबाज है, इन्होंने भी काफ़ी अच्छी विकेटें अभी तक निकाली है।
जिससे आपको काफ़ी फ़ायदा हो सकता है, आप ग्रैंड लीग जीत सकते हैं, अच्छी खासी अर्निंग पक्का कर सकते हैं। चलिए दोस्तों, कैप्टन और वाइस कैप्टन की फिर से बात करें तो जैसे कि मैं आपको बता रहा हूँ कि इनके स्टैट्स बताने वाला था, तो अब मैं आ, सबसे पहले बात कर लेते हैं के हॉज को मैंने कैप्टन बनाया, तो इनके स्टैट्स देख लेते हैं। तो दोस्तों अभी तक इन्होंने तीन मैचेस, सभी ने तीन तीन मैचेस खेले, तो इन्होंने एक मैच में 45 रन बनाए, विकेट इनको गेंदबाजी मिली थी नहीं मिली थी। दूसरे मैच में 27 रन बनाए, यहाँ पे भी इनको विकेट नहीं है। एक मैच में 29 रन बनाए, यहाँ पे इनको एक विकेट भी है। तो कुल मिला के इन्होंने काफ़ी ज़बरदस्त खेली है अभी तक। टी टेन का मैच है दोस्तों, तो ये तीस के आसपास भी रन काफ़ी अच्छे रहते हैं और काफ़ी फ़ायदेमंद रहते हैं। तो 45, 27 और 29 इस तरह से तीन मैचेस में अच्छे खासे फॉर्म में, तो इनको इसीलिए कैप्टन भी बनाया है। वाइस कैप्टन की बात करें तो डी स्मिथ को वाइस कैप्टन बना रहा हूँ, इनका भी परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छा रहा है, खास कर करके लास्ट दो मैचेस में तो काफ़ी ज़्यादा शानदार रहा है। एक मैच में उन्होंने बयालीस रन बनाए, एक मैच में भी उन्होंने सत्ताईस रन बनाए और लास्ट जो तीसरा मैच था उन्होंने चौदह ही रन बनाए थे, लेकिन फिर भी काफ़ी बढ़िया परफॉर्मेंस रहा है डी स्मिथ का भी और के हॉज का भी। तो इसीलिए इन दोनों को कैप्टन और वाइस कैप्टन बनाया है, काफ़ी फायदेमंद साबित हो सकते हैं। आपको ये ग्रैंड लीग जिता सकते हैं या फिर स्मॉल लीग भी, भी जिता सकते हैं, अच्छी खासी अर्निंग तो ज़रूर करा सकते हैं। फिर यहाँ पे कहूँगा दोस्तों, इस टीम को ग्रैंड लीग के लिए यूज़ करेंगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा, स्मॉल लीग के लिए भी ज़रूर यूज़ कर सकते हैं, लेकिन एक ग्रैंड लीग लगा दीजिएगा, उसके बाद चाहे आप जितने भी स्मॉल लीग लगाए कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन ग्रैंड लीग पक्का लगाइएगा। इस टीम को क्लोज कर लेते हैं, सेव कर लेते हैं और दूसरी टीम में आपको एडिट करके दिखा देता हूँ, जो कि वो इस टीम के टक्कर की टीम है। ऑफकोर्स यहाँ पे कीपिंग में मैं चेंज ज़रूर करूँगा, एल लॉरेंस की जगह पे मैं डी स्मिथ के साथ जाऊँगा। इनका परफॉर्मेंस ठीक ठाक रहा है, इतना बढ़िया नहीं रहा, लेकिन अभी तक ठीक ठाक परफॉर्मेंस है, तो इनको एक टीम में तो मैं ज़रूर लूँगा। अगर बात करें बैटिंग की तो डी स्मिथ को लिया है, डी डगलस को ले रहा हूँ और तीसरे जो बल्लेबाज है यहाँ पे मैंने चेंज कर लिया है, जे रॉबिन्सन को चूज़ कर रहा हूँ इस टीम में। इनका भी परफॉर्मेंस ठीक ठाक रहा है, तो एक आध टीम में तो आप इनको ट्राई ज़रूर कर सकते हैं। अगर गेंदबाज गेंदबाजी से पहले ऑलराउंडर्स की बात करें तो मैं इस बार तीन ही ऑलराउंडर लूंगा, के हॉज को ले रहा हूँ, ए डुबिसेट को ले रहा हूँ और एम जोसेफ को ले रहा हूँ। तो इस तरह से तीन जो बेस्ट ऑलराउंडर्स थे इनको मैंने चूज़ किया है। इसके अलावा किसी और ऑलराउंडर को अभी मैं नहीं लेने वाला हूँ, क्योंकि इसका रीज़न है कि मुझे चार गेंदबाज चाहिए थे इस पूरे मतलब इस टीम में। तो यहाँ पे आर रॉजर्स है, एस लेविस है, अगर देखें तो डी मार्टिन भी है और चौथे के चार्ल्स को भी मैंने इस टीम में लिया है। और देख सकते हैं दोस्तों, ऐसा नहीं कि मैंने ऐसे ही चार गेंदबाज ले लिए, चारों ने अभी तक काफ़ी बढ़िया परफॉर्मेंस किया है और विकेटें निकाल रहे हैं, तो इसीलिए यहाँ पे चार गेंदबाज भी लेना ज़रूरी है कहीं ना कहीं। और मैंने पिछले टीम में चार ऑलराउंडर लिए थे। आप कंटिन्यू पर क्लिक कर लेते हैं और देख लेते हैं कैप्टन और वाइस कैप्टन किसे बना सकते हैं। तो ऑफकोर्स डी स्मिथ को कैप्टन बना रहा हूँ और डी डगलस को वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। पिछले टीम में मैंने डी स्मिथ को वाइस कैप्टन बनाया था, लेकिन इस टीम में मैं उनको कप्तान बनाने जा रहा हूँ, ताकि आपको अगर ये भी अच्छा परफॉर्मेंस करे तो आपको सबसे ज़्यादा फ़ायदा हो, क्योंकि काफ़ी लोगों ने ज़्यादा इनको वाइस कैप्टन ही बनाया, लेकिन मैं कप्तान बनाऊंगा। स्टैट्स ऑलरेडी मैं आपको बता चुका हूँ, फिर भी बताता हूँ। बयालीस रन एक बार किए थे, इसके बाद एक बार सत्ताईस रन किए थे और एक बार उन्होंने चौदह रन बनाए थे। तो इस वजह से इनको हम कप्तान बनाएंगे तो हमें कोई नुकसान नहीं होगा दोस्तों, फ़ायदा ही होने वाला है। अगर ये अच्छा परफॉर्मेंस करे तो हमें ग्रैंड लीग भी जिता सकते हैं। वाइस कैप्टन की बात करें तो यहाँ पे मैंने vice captain of course D Douglas को बनाया, आप देख सकते हैं। इनका भी परफॉर्मेंस ठीक ठाक बोलूँगा मैं, इतना अच्छा तो नहीं बोलूँगा क्योंकि एक मैच में उन्होंने तेरह रन बनाए थे, एक मैच में उन्होंने बीस रन बनाए थे और एक मैच में उन्होंने तीस रन बनाए थे। हालांकि ठीक ठाक परफॉर्मेंस है, लेकिन फिर भी प्लेयर भी अच्छे हैं और परफॉर्मेंस भी ठीक ठाक है, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है इनको कप्तान या वाइस कैप्टन बनाने में। अभी फ़िलहाल तो मैं इनको वाइस कैप्टन ही बनाने वाला हूँ। उसके बाद काफ़ी बढ़िया टीम बन चुकी है। फिर से कहूँगा इस टीम को भी ग्रैंड लीग के लिए और स्मॉल लीग के लिए दोनों के लिए यूज़ कर सकते हैं, लेकिन एक ग्रैंड लीग ज़रूर लगाइएगा ताकि अच्छी खासी अर्निंग हो तो आपको ज़्यादा फ़ायदा हो। इसके बाद अगर बात करें इस टीम को क्लोज कर लेते हैं, सेव कर लेते हैं और तीसरा और आखिरी मैं टीम मैं आपको दिखा देता हूँ किस तरह से मैंने बनाया। अगर बात करें तो यहाँ पे फिर से मैंने कीपिंग में एल लॉरेंस को ले लिया है, इसके अलावा किसी और कीपर के साथ मैं नहीं जाने वाला हूँ। अगर बात करें तो बल्लेबाजी में मैंने इस बार चार बल्लेबाजों को लिया है। ऑफकोर्स मैंने काफ़ी रिस्की टीम बनाई है ये। डी स्मिथ को ले रहा हूँ, डी डगलस को ले रहा हूँ, उसके बाद एन एस टी हिलेर को ले रहा हूँ और उसके बाद चौथे जो है एच कैम्पबेल को भी इस टीम में शामिल कर रहा हूँ। इन दोनों का परफॉर्मेंस काफ़ी ख़राब रहा है, लेकिन फिर भी प्लेयर काफ़ी बढ़िया है दोस्तों, इन पर आप भरोसा कर सकते हैं, दाव लगा सकते हैं, कम से कम एक टीम में तो ज़रूर ले सकते हैं। इसके बाद मैं इस बार चार बल्लेबाजों के बाद इस टीम में तीन ऑलराउंडर के साथ जा रहा हूँ। फिर से के हॉज, ए ड्यूबिसेट को वापस ले रहा हूँ और एम जोसेफ को इस टीम में शामिल कर रहा हूँ। तो इस तरह से तीन अच्छे खासे ऑलराउंडर लेने के बाद गेंदबाजी में चलते हैं तो गेंदबाजी में मैंने आर रॉजर्स को लिया है। उसके बाद यहाँ पे एन एन पास्कल को अभी तक एक भी टीम में नहीं ले पाया था, तो इस टीम में मैं ज़रूर उनको लूँगा और के चार्ल्स तो हमारे पास है ही दोस्तों। तो कुल मिला के ये भी टीम काफ़ी अच्छी बन चुकी है। कंटिन्यू पर क्लिक कर लेते हैं और देख लेते हैं कैप्टन और वाइस कैप्टन हम किसे बना सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे मैं कैप्टन और वाइस कैप्टन दोनों गेंदबाजों को बनाना बनाने वाला हूँ। ऑफकोर्स के चार्ल्स को इस टीम का कैप्टन बना रहा हूँ मैं। काफ़ी ज़बरदस्त है प्लेयर, काफ़ी बढ़िया परफॉर्मेंस रहा है अभी तक इनका। और अब वाइस कैप्टन आर रॉजर्स को बना रहा हूँ। तो के चार्ल्स और आर रॉजर्स इस तरह से दोनों को मैंने इस टीम का कैप्टन और वाइस कैप्टन चूज़ किया है। टीम प्रीव्यू वापस कर लेते हैं। सबसे पहले गेंदबाजी की बात करें तो के एल लॉरेंस को ले रहा हूँ, माफ़ कीजिएगा, कीपिंग की बात करें तो एल लॉरेंस को ले रहा हूँ। बल्लेबाजी की बात करें तो डी स्मिथ है, एन एस टी हिलेर को लिया, एच कैंपबेल को ले रहा हूँ और डी डगलस को ले रहा हूँ। तो इस तरह से चार बल्लेबाज है, इनमें से दो थोड़े रिस्की है, दो काफ़ी बढ़िया है। अगर बात करें ऑलराउंडर्स की तो के हॉज को ले रहा हूँ, ए डुब्यूसेट को ले रहा हूँ और एम जोसेफ को ले रहा हूँ। तो इस तरह से तीन अच्छे खासे ऑलराउंडर हमने इस टीम में भी शामिल कर लिए। गेंदबाजी की बात करें तो आर रॉजर्स को ले रहा हूँ, एन पास्कल को ले रहा हूँ और के चार्ल्स चार्ल्स को ले रहा हूँ। यहाँ पे एन पास्कल को हमने अभी तक पिछले दोनों टीमों में हम नहीं ले पाए थे, तो इस टीम में मैं उनको ज़रूर शामिल करूँगा। तो कुल मिला के टीम भी अच्छी बन चुकी है, लेकिन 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 दोस्तों इस टीम को सिर्फ और सिर्फ ग्रैंड लीग के लिए यूज़ कीजिएगा, स्मॉल लीग के लिए बिल्कुल भी यूज़ मत कीजिएगा, क्योंकि स्मॉल लीग के लिए थोड़ा रिस्की टीम है। जी हाँ दोस्तों, ग्रैंड लीग के लिए रिस्क लेते हैं वो चल जाता है दोस्तों, क्योंकि अगर वो प्लेयर खेल जाए तो आपको काफ़ी फ़ायदा हो सकता है। जैसे कि मैं आपको बता दूं एन एस टी हिलेर को और मैंने यहाँ पे कैंपबेल, इन दोनों को रिस्की प्लेयर है दोस्तों, काफ़ी बढ़िया है, हाँ शानदार प्लेयर है, लेकिन परफॉर्मेंस अभी तक नहीं रहा है। तो मैंने यहाँ पे थोड़ा हटके सोचा है, ग्रैंड लीग जीतने के लिए किया है। इन दोनों को काफ़ी कम लोगों ने लिया है और अगर ये दोनों अच्छा परफॉर्मेंस करते हैं तो आपको काफ़ी फ़ायदा हो सकता है, इसीलिए इन दोनों को मैंने इस टीम में ले लिया है। लेकिन स्मॉल लीग में ऐसा नहीं रहता है दोस्तों, रिस्की प्लेयर लेना थोड़ा ज़्यादा रिस्की हो जाता है। तो अगर आप चाहे तो इसे ग्रैंड लीग के लिए यूज़ कीजिएगा, अगर आप चाहे तो इसे स्मॉल लीग के लिए यूज़ कर सकते हैं, लेकिन मेरी सलाह रहेगी कि बिल्कुल भी यूज़ मत कीजिएगा। अच्छा चलिए दोस्तों फिर से कैप्टन और वाइस कैप्टन पर चलते हैं। तो टी के चार्ल्स को मैंने इस टीम का कैप्टन बनाया, जैसे कि आप देख ही पा रहे हैं। इनका काफ़ी शानदार गेंदबाजी अभी तक की है दोस्तों। तीन मैचेस खेले, तीनों में इन्होंने विकेटें निकाली है। जी हाँ दोस्तों, पहली मैच में दो विकेट, दूसरी मैच में एक ही विकेट, लेकिन तीसरी मैच में भी दो विकेट इन्होंने निकाले थे। तो कुल मिला के काफ़ी शानदार गेंदबाजी की है अभी तक, तो इनको हम कप्तान बनाने में कोई प्रॉब्लम नहीं, कोई रिस्क नहीं है दोस्तों। तो अब बात करते हैं वाइस कैप्टन। तो वाइस कैप्टन की अगर बात करें आर रॉजर्स, तो अभी तक इन्होंने तीन मैच के खेले हैं, एक पहली मैच में एक विकेट, दूसरी मैच में एक विकेट और तीसरी मैच में दो विकेट। तो इस तरह से इनको भी कुल मिला के चार विकेटें मिली है, तो ज़रूर आप इनको वाइस कैप्टन बना सकते हैं। मैंने कैप्टन इनको नहीं बनाया, थोड़ा रिस्की ज़्यादा हो जाता था, तो इसीलिए इनको वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। अगर आप बनाना चाहें तो ज़रूर इनको भी कप्तान बना सकते हैं। तो कुल मिला के ये भी टीम काफ़ी बढ़िया बन चुकी है, ज़रूर पहले से ही बता चुका हूँ और फिर से कहूँगा सिर्फ और सिर्फ ग्रैंड लीग के लिए यूज कीजिएगा, स्मॉल लीग के लिए थोड़ी रिस्की टीम है। इस टीम को भी अभी क्लोज कर लेते हैं और सेव कर लेते हैं। और आखिर में यही कहूँगा दोस्तों, अगर आपको इन तीनों टीमों में लगता है कुछ चेंजेस कर सकते हैं आप, या फिर आपको लगता है कैप्टन और वाइस कैप्टन भी अगर आप चेंज करना चाहें तो कर सकते हैं, लेकिन ज़्यादा चेंजेस मत कीजिएगा, थोड़ा रिस्की साबित हो सकता है, क्योंकि काफ़ी अच्छी टीमें बनी है और कैप्टन और वाइस कैप्टन भी काफ़ी सोच समझ के मैंने बनाए हैं। I hope आपको तीनों टीमें और मेरा ये वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा, और अगर पसंद आया तो इसे लाइक शेयर और कमेंट ज़रूर कर दीजिए। साथ ही साथ चैनल को भी सब्सक्राइब करना ना भूलें ताकि इसी तरह के वीडियो आप तक पहुँचते रहे। साथ ही साथ अगर एक दो एक दो चेंजेस आप करना चाहें तो कर सकते हैं, लेकिन ज़्यादा चेंजेस मत कीजिएगा। और टेलीग्राम की लिंक मैं अपनी डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ दोस्तों, वहाँ पे जाके उसे ज्वाइन ज़रूर कर लीजिए ताकि कुछ भी चेंजेस रहते हैं तो उसके बारे में मैं आपको बता सकूँ कि किसे ड्रॉप किया गया और किसे आपको उनकी जगह पे लेना चाहिए।
तो आप आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you, धन्यवाद, गुड बाय।